हाँ तो लाइब्रेरी टाइम में कौन सी आज बुक है? नन्हे सूरज।
नहीं सूरज।
नन्हे सूरज, देखते हैं कैसी है। ये चित्र तो बहुत अच्छे हैं इसमें। जसवंत सिंह बिरदी ने लिखी है। नन्हे सूरज, चित्रांकन रत्नाकर सिंह। वाह, ग्राफिक्स तो बहुत अच्छे हैं इसके। देखो कितना अच्छा चित्र बना बना है?
Yes ma'am.
कितना हरा भरा एकदम से, और बच्चे कितने अच्छे लग रहे हैं ना। बहुत अच्छी इसमें बुक बहुत अच्छी बनी है। अब देखो पढ़े, आओ देखो कितना सुंदर फूल है। किसी बच्चे ने कहा कि आओ देखो कितना सुंदर फूल है। कहाँ है? इधर चलो तो दिखाऊँ। बच्चे आपस में कह रहे हैं कहाँ है, उधर चलो तो दिखाऊँ। कहाँ चलें? फूलों के पास। सभी बच्चे बगीचे में चले गए। ये बच्चे हैं, ये देख रहे हैं आपस में। इसके बाद ये वाला पेज भी बहुत अच्छा है। वाह, सीनरी जैसा है एकदम। इसमें क्या है, सर्दी के दिन और सुबह का समय। बच्चे स्कूल जाने को तैयार थे। सूरज को, सूरज की रोशनी धीरे धीरे धरती तक पहुँच रही थी। सुबह सूरज उगता है ना, जब सूरज सुबह उगता है तब उसकी रोशनी सब में फैलती है। तुम लोग जब स्कूल आ रहे होते हो है ना, तभी तो सूरज उगता है। हम्म, देखो आगे क्या है, देखो।
Yes ma'am.
ओस की बूंद जहां तहां छिटकी हुई थी, उनमें उगता सूरज दिखाई दे रहा था। ये देखो सनफ्लावर है बहुत सारे, है ना, सूरजमुखी। और सूरजमुखी पे ये क्या है, ये देखो इधर सूरज उग रहा है ना, और ये देखो ये सनफ्लावर, इस पे ओस की ये बूंदे हैं। देखा होगा तुम लोगों ने खेत में ओस की बूंदें देखी है?
Yes ma'am.
वैसे ये ओस की बूंदें, और ओस की बूंदों में क्या होता है, चमक पड़ती है, तो उन चमक में ये बूंदों में ये सूरज दिखाई दे रहा है, उसकी इमेज दिखाई दे रही है बूंदों में। तो ऐसा लग रहा है कि बहुत सारे सूरज हैं, है ना। कितना अच्छा लग रहा होगा वो सीन जैसा इसमें है। वाह, क्या क्या है सूरज, कहाँ है सूरज। बच्चों ने बोला कहाँ है सूरज, मुझे भी दिखाओ। हर बूंद में सूरज कैसे हो सकता है, सूरज तो एक ही है। बूंदों में बूंदों में सूरज कैसे, कहाँ, फूलों पर सूरज, सही में फूल पर सूरज, कमाल हो गया। बच्चे सोच रहे हैं कि सूरज तो एक ही होता है, लेकिन ये तो हर बूंद में सूरज दिखाई दे रहा है। और जैसे सूरज एक ही होता है लेकिन पानी में भी दिखाई देता है, दिखाई देता है, हर बूंद में दिखाई दे रहा था।
Yes ma'am.
बच्चों की निगाह फूलों पर जमी ओस की बूंदों पर टिक गई। उनमें तो उनका चेहरा दिख रहा था। अरे यह तो हमारे चेहरे हैं। अब क्या पहले उसमें सूरज दिख रहा था, लेकिन जब बच्चों ने बूंद की तरफ देखा, जैसे हम लोग शीशे के सामने देखेंगे तो हमारा चेहरा दिखाई देगा, तो ऐसे ही जैसे उन्होंने बूंदों की तरफ देखा वैसे ही उसमें उनका चेहरा दिखाई देने लगा उसकी बूंदों में।
Yes ma'am.
तभी उन्होंने कहा अरे ये तो हमारे चेहरे हैं। ये देखो दिखाई दे रहा है चेहरा, इस बच्चे का चेहरा दिखाई दे रहा है।
Yes ma'am.
उसके बाद ये <clears throat> सूरज छुप गया है। अब देखो यहाँ बादल सा हो गया है। क्या हम भी सूरज हैं? तभी हवा चलने लगी, ओस की बूंदें फूलों से छिटक गईं। अब तेज हवा चलने लगी तो ओस की बूंदें क्या थी, छिटक गईं, है ना। तेज हवा चलने लगी। आगे बढ़ो।
अरे हम तो गायब हो गए, सूरज भी तो गायब हो गया फूलों से, लेकिन हम तो ज़िंदा हैं। बच्चे कह रहे हैं, अरे हम बूंदों से तो गायब हो गए, लेकिन हम तो ज़िंदा हैं। मतलब हम बूंदों में नहीं दिखाई दे रहे हैं, पर हम तो अभी ज़िंदा हैं।
ज़िंदा
देखो बच्चे कितने अच्छे लग रहे हैं, स्कूल जा रहे हैं ना? क्यूट से एकदम, और सीनरी बहुत क्यूट है। यह सूरज भी तो चमक रहा है आसमान में, कितना अच्छा लगाना एक सूरज से कई सूरज बनते देखना। हर हाँ हर बूंद में सूरज, यानी एक सूरज की जो <clears throat> reflection था वो सब पे पड़ रहा था तो उसमें हर बूंद में क्या दिखाई दे रहा था?
सूरज।
सूरज। अब पता चला कि हर रोज मुस्कुराते, अब पता चला कि फूल हर रोज मुस्कुराते क्यों रहते हैं। इतने सारे सूरज की, सूरज जो उनकी गोद में खेलते, बच्चे कह रहे हैं कि इतने सारे सूरज जो उनके पास हैं, इसीलिए फूल हमेशा मुस्कुराते रहते हैं। और तुम लोग भी तो हरदम इसीलिए मुस्कुराते हो क्योंकि तुम्हारे भीतर भी तो कई सूरज छुपे हैं। ऐसा किसने बोला? फूल ने बोला। फूल ने कहा कि तुम लोग, यानी बच्चों से भी बोला कि तुम लोग भी तो हँसते रहते हो, तुम्हारे अंदर भी तो बहुत सारे सूरज छुपे हुए हैं।
है।
तो ये कहानी थी, क्या कहानी का नाम था? नन्हे।
नन्हे सूरज।
कैसी थी ये कहानी?
अच्छी।